प्रगति और विकास का,
आस और विश्वास का,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
ये है कृषि दर्शन,
ये है कृषि दर्शन,
ये है कृषि दर्शन।
आज कार्यक्रम में हमारी चर्चा का विषय है Rajasthan में कृषि यंत्रीकरण और कस्टम हायरिंग सेंटर्स के बारे में। किस प्रकार से हमारे किसान भाई कस्टम हायरिंग सेंटर्स की मदद से अपनी खेती किसानी को और बेहतर बना सकते हैं और अच्छी बना सकते हैं, और साथ ही साथ कस्टम हायरिंग सेंटर्स किस प्रकार से किसान भाइयों के हितों के लिए कार्य कर रहा है, इस विषय पर आज हम कार्यक्रम में बात करेंगे। और किसान साथियों, इस विषय से जुड़ी अगर आपकी कोई भी समस्या है तो आप फोन इन कार्यक्रम के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं। फोन इन कार्यक्रम में जुड़ने के लिए आपको डायल करने हैं हमारे फोन लाइन नंबर। हमारे फोन लाइन नंबर है दो सात शून्य चार नौ नौ नौ। हमारा दूसरा फोन लाइन नंबर है दो सात शून्य चार शून्य नौ आठ। किसान भाइयों, जब आप हमें कॉल करें तो जयपुर का एसटीडी कोड शून्य एक चार एक लगाना ना भूलें। और जब आप हमें कॉल करें तो अपने टीवी सेट की आवाज़ को थोड़ा सा कम रखें ताकि हम आपको स्पष्ट रूप से सुन पाएँ और इस विषय से जुड़ी हुई आपकी कोई भी समस्या है उसका आपका तत्काल समाधान कर पाएँ। और इस विषय पर जानकारी देने के लिए कार्यक्रम में हमने आमंत्रित किया है हमारे आज के विशेषज्ञ डॉक्टर पीयूष प्रधान। आप सहायक प्राध्यापक हैं कृषि विश्वविद्यालय जोधपुर। डॉक्टर पीयूष, आपका हमारे कार्यक्रम कृषि दर्शन में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार sir. Thank you sir, thank you so much इस प्रोग्राम में इनवाइट करने के लिए।
चूंकि आज हम कार्यक्रम में बात कर रहे हैं Rajasthan में कृषि यंत्रीकरण के और कस्टम हायरिंग सेंटर्स के बारे में, तो सबसे पहले हम और हमारे किसान भाई आपसे ये जानना चाहेंगे कि कस्टम हायरिंग सेंटर्स क्या हैं।
हाँ सर, कस्टम हायरिंग सेंटर जो है भारत सरकार एवं राज्य सरकार का एक समन्वित योजना है, जिसमें कृषि यंत्रीकरण को बढ़ावा देने के लिए सही दाम पे, कम रेट पे किसानों को सब, सभी प्रकार के आधुनिक कृषि मशीनीकरण को देने के लिए इसको इस योजना का प्रारूप तैयार किया गया है। जिसमें क्या है, किसान भारत में पचासी प्रतिशत से ज़्यादा किसान जो है लघु एवं सीमांत किसान है, जिसमें जिनके पास ढाई हेक्टेयर से कम की ज़मीन है।
हम्म।
तो वैसे किसान जो है बड़ी मशीनें जैसे ट्रैक्टर हो, सीड ड्रिल हो, प्लांटर हो, बड़ी बड़ी एग्रीकल्चर मशीनरी जो है वो खरीदने में सक्षम नहीं होते हैं। तो उन किसानों तक सभी प्रकार के कृषि मशीनीकरण को उपलब्ध कराने के लिए इस प्रकार का योजना अनुदान के रूप में उपलब्ध कराया जाता है। तो वर्तमान में Rajasthan में पाँच सौ सड़सठ कृषि कस्टम हायरिंग सेंटर उपलब्ध हैं, जिसमें से आपका पाँच सौ अट्ठाईस कृषि कस्टम हायरिंग सेंटर जो है व्यक्तिगत रूप से किसान ले चुके हैं और एक सौ उनचालीस कृषि यंत्र ये सेंटर जो है आपका किसी आपका स्व सहायता समूह के द्वारा संचालित किया जा रहा है, जिसमें सरकार द्वारा उन सभी को अलग अलग अनुदान प्रदान किया जाता है आपका।
हम्म। जी। जी। डॉक्टर पीयूष, जैसा कि आपने बताया कि भारत देश में पिचासी प्रतिशत जो किसान हैं लघु और सीमांत किसान हैं, तो कस्टम हायरिंग सेंटर से मदद कौन-कौन से किसान ले सकते हैं, इसके लिए पात्रता क्या है और क्या प्रोसीजर है, इसके बारे में भी आप हमारे किसान भाइयों को बताइए।
कस्टम हायरिंग सेंटर्स के लिए सभी प्रकार के किसान जो है पात्रता रखते हैं। इसमें सरकार द्वारा, राज्य सरकार एवं केंद्र सरकार द्वारा, जैसे लघु सीमांत या एस सी वर्ग के जो किसान होते हैं उनके लिए सरकार द्वारा 35 से 50 प्रतिशत तक सभी प्रकार के कृषि मशीन पे अनुदान दिया जाता है, जबकि अन्य किसानों पर उनको 40 प्रतिशत तक अनुदान दिया जाता है।
जी।
कृषि अभियंत्रणीकरण को बढ़ावा देने के लिए कस्टम हायरिंग सेंटर खोलने के लिए सरकार द्वारा 10 लाख से लेके 2 करोड़ तक आप सरकार से आप सब्सिडी बेस पे आप अनुदान ले सकते हैं, जिसमें 40 परसेंट तक सभी प्रकार के सेंटर्स पे आपको अनुदान मिल जाएगा।
अनुदान ले सकते हैं। जी। जी।
और इसकी पात्रता यह है कि कोई भी आवेदक जो है उनके पास कृषि भूमि होना चाहिए, अगर कंबाइंड फैमिली है तो राजस्व रिकॉर्ड में उनका नाम होना चाहिए।
जी।
अगर कोई ट्रैक्टर चलित कृषि मशीनीकरण वो लेना चाहते हैं तो उनके पास ट्रैक्टर ड्राइविंग लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन नंबर उनके पास होना चाहिए। और इसके साथ साथ कोई भी मशीन जो है साल में एक, तीन साल में वो एक ही बार ले सकते हैं और एक मशीन को वो बार बार वो पुनरावृत्ति नहीं कर सकते हैं।
जी। जी।
जी। और अगर कृषि मशीनीकरण के बारे में अधिक जानकारी के लिए, मतलब इस कस्टम हायरिंग सेंटर को लेने के लिए अपने डिस्ट्रिक्ट पे, ब्लॉक लेवल पे, जैसे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डायरेक्टर निदेशक कृषि विभाग हैं, उप निदेशक कृषि विभाग हैं, ब्लॉक लेवल पे कृषि विभाग हैं, कृषि पर्यवेक्षक या कृषि सुपरवाइजर जिसको बोलते हैं अपन, उनसे भी किसान भाई जो है संपर्क कर सकते हैं।
जी।
कृषि कस्टम हायरिंग सेंटर के लिए किसान जो है कम रेट पे अगर मशीनरी लेना चाहते हैं तो वो अपनी मशीन्स बुक कराने के लिए नज़दीकी ई मित्र या खुद से ही इंटरनेट के माध्यम से जो है अपनी कृषि मशीनीकरण को कर सकते हैं।
हम्म। जी।
मशीन खरीदने से पहले किसानों को क्या है कि पहले अपनी जो सब्सिडी या अनुदान के लिए जो जिन्होंने जो आवेदन किया है वो आवेदन पात्रता फुलफिल करनी चाहिए, साथ ही साथ स्वीकृत होने के पश्चात ही कृषि मशीनीकरण को वो खरीदना चाहिए।
हम्म। जी। जी।
इसके साथ ही क्या है उनको जन आधार कार्ड, आधार कार्ड एवं जमाबंदी जिसको ज़मीन उनके पास हो, ये प्रूफ उनके पास ये रहना चाहिए।
होना चाहिए।
बिल्कुल ये पात्रताएं उनके पास मिनिमम होनी चाहिए सर।
जी। जी जी डॉक्टर पीयूष, वैसे कहते हैं कि आधुनिक कृषि यंत्रों के इस्तेमाल से अगर किसान भाई अपनी खेती किसानी करते हैं तो वह अपने उत्पादन और उत्पादकता दोनों में वृद्धि कर सकते हैं। तो Rajasthan में अभी जो आधुनिक कृषि यंत्रीकरण है इसकी स्थिति क्या है और सरकार की तरफ से आगे और क्या योजनाएं हैं, क्या विजन है इसे और सुदृढ़ बनाने के लिए और मजबूत बनाने के लिए?
बिल्कुल, इसमें वर्तमान में कृषि मशीनीकरण के बारे में बात करने से पहले अपन थोड़ा सा अगर चले जाएं आज़ादी से पहले, तो आज़ादी से पहले जो कृषि मशीनीकरण की स्थिति थी, 90 से पंचानवे प्रतिशत जो कृषि के कार्य हैं, जैसे इसमें जुताई हो, निंदाई, गुड़ाई, कटाई हो, उसको फसल को एक जगह से खेत से अपने घर तक लाने में सभी कार्य पशु चलित होता था या हस्त चलित होता था, जिसमें लेबर भी उस समय बहुत अवेलेबल होती थी।
जी। जी।
तो नब्बे से पंचानवे प्रतिशत कृषि कार्य जो है मनुष्यों द्वारा और पशु चलित होता था। बट आज की बीसवीं शताब्दी पर देखें तो ये जस्ट रिप्लेस हो गया है। पहले जो 10 परसेंट एग्रीकल्चर मशीनरी थे, वर्तमान समय में ओनली 8 से 10 परसेंट ही जो है पशु चलित रह गए हैं।
जी।
बाकी सभी कृषि कार्य हम जो है कृषि मशीनीकरण से कर सकते करते हैं अभी वर्तमान और बिना कृषि मशीनीकरण के हम उत्पादन और उत्पादकता नहीं बढ़ा सकते।
जी। जी।
अब उत्पादन और उत्पादकता को हम कृषि मशीनीकरण से कैसे तुलना करें? अगर सपोज that एक किसान जो है एक एक एकड़ की खेत को जो है देसी हल से पशु चलित से जुताई करता है तो उसको तीन से चार दिन लगता है वन हेक्टेयर एक एक हेक्टेयर की खेत को।
जी। बिल्कुल, बहुत ज़्यादा समय लगता है।
अगर वही मशीन के साथ करता है तो उसको एक घंटा दो घंटा में कर सकता है।
जी।
तो वो मशीन के साथ ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रफल को, ज़्यादा से ज़्यादा हेक्टेयर की ज़मीन को ये कम समय में कर सकता है। और पशु चलित करता है समय ज़्यादा लगता है, एनर्जी लगता है और कॉस्ट भी ज़्यादा लगता है।
जी। जी।
तो मशीन के साथ करते हैं तो किसान की जो काम करने की क्षमता है वो वृद्धि होती है, कम समय में कर सकता है।
जी। जी।
और खेती में जो है कृषि के कार्य में सभी किसान भाई जानते हैं कि सही समय में कटाई करना, सही समय में बीज की बुआई करना, सही समय में पानी देना, सही समय में निंदाई गुड़ाई या कटाई करना नितांत आवश्यक है। अगर इसमें हम एक दिन में लेट हो जाते हैं तो हमारी उत्पादन और उत्पादकता दोनों पर प्रभावित करता है। क्योंकि अगर हम सपोज that हम कोई बाजरा की कटाई कर लेते हैं और खेत में ही वो है ना अपन, क्योंकि एक दिन में कटाई करना एक हेक्टेयर की, लाना ले जाना थोड़ा संभव नहीं हो पाता अगर हम हाथ से कटाई करते हैं।
दोनों को प्रभावित करता है। जी।
अगर वही मशीन से करते हैं तो हम एक ही दिन में कटाई से लेके उसका सब चीज़ अपन घर में लाके पैकिंग कर सकते हैं।
जी।
तो ये सभी प्रकार की कृषि फसलों पे लागू होता है।
जी।
तो
तो डॉक्टर पीयूष, आपने बताया कि अगर किसान भाई आधुनिक कृषि यंत्रों की तरफ जाते हैं तो अपना समय भी बचा सकते हैं और अच्छा उत्पादन भी ले सकते हैं, अपनी आय आमदनी में भी इजाफा कर सकते हैं।
बिल्कुल
अभी हमारे जो और किसान भाई हैं जिन्होंने हमारा कार्यक्रम लेट देखना शुरू किया है, उन्हें हम फिर से बता दें, इस विषय से जुड़ी अगर आपकी कोई भी समस्या है तो आप हमारे फ़ोन लाइन नंबर डायल कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं। हमारे फ़ोन लाइन नंबर है दो सात शून्य चार नौ नौ नौ। किसान साथियों, हमारा दूसरा फ़ोन लाइन नंबर है दो सात शून्य चार शून्य नौ आठ। इस विषय से जुड़ी अगर आपकी कोई भी समस्या है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपनी समस्या का तत्काल समाधान पा सकते हैं। डॉक्टर पीयूष, आपने बताया कि आधुनिक कृषि यंत्रों का जो महत्व है वह इस प्रकार अभी के समय की अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
बिल्कुल।
अब बात करते हैं कृषि यंत्रों में बहुत सारी समस्याएं आती हैं किसान भाइयों के सामने जो अभी इस्तेमाल कर रहे हैं आधुनिक कृषि यंत्रों को, तो उस समस्या का समाधान किस प्रकार किसान भाई कर सकते हैं और यूजुअली कौन सी समस्या है जो उनके सामने आती है, इस बारे में भी आप हमें बताइए।
बिल्कुल। वर्तमान समय में जो किसान भाई जो हैं सबसे ज़्यादा समस्या का समा मतलब फेस करते हैं तो सबसे बड़ा है कि उनके पास उतना इनकम नहीं रहता, उनके पास उतने बजट नहीं रहती कि वो बड़ी से बड़ी मशीन या सभी प्रकार के कृषि मशीनीकरण को वो क्रय कर सकें। दूसरी समस्या यह है कि उनके पास छोटे या लघु सीमांत किसान हैं, है ना, तो वो उस प्रकार कृषि मशीन को लेने में भी वो असक्षम हो जाते हैं।
जी।
फिर तीसरी समस्या है कि वो आधुनिक कृषि मशीन के बारे में कि मतलब कि वर्तमान में क्या क्या कृषि मशीन अवेलेबल हैं, है ना, जो किसान इस, इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उनके जागरूक नहीं है उसके बारे में और कैसे उसका उपयोग करना है उसके बारे उसके बारे में भी जानकारी उनको नहीं है।
जी। इस समय बाजार में कौन-कौन सी मशीनरी अवेलेबल है? जी। जी।
तो इसका समाधान तो अपन ये कर सकते हैं कि आप जो है नज़दीकी आप कोई भी कृषि विभाग जाएँ, चाहे जिला हो, ब्लॉक हो, है ना, राज्य स्तर पे जाए, या आप कहीं पर भी किसी स्टेट में भी जाते हैं तो कृषि विश्वविद्यालय है, कई कृषि के कई सारे विभाग हैं, तो वहाँ जाएंगे तो हर कोई ना कोई कृषि विभाग के अधिकारी कर्मचारीगण उनको आप सटीक जानकारी उनको दे सकते हैं कि वर्तमान में ये कृषि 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 मशीनीकरण है।
हम्म।
या फिर आप जो है कृषि अभियांत्रिकी के डिपार्टमेंट पे जाएं तो कोई भी कृषि इंजीनियर होगा तो उनको वर्तमान समय में क्या क्या कृषि मशीनीकरण अवेलेबल है, कृषि यंत्र जो अवेलेबल है, जो उनके लिए बहुत लाभ दे सकता है, काम दे सकता है, वो उसके बारे में उनकी जानकारी ले सकते हैं।
जी। जी। जी।
उनको नज़दीकी अपने कृषि विज्ञान केंद्र भारत सरकार के द्वारा हर ज़िले में वर्तमान में, राज्य सरकार हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट हो, हर डिस्ट्रिक्ट में कृषि विज्ञान केंद्र उपलब्ध है। साथ ही साथ आजकल Rajasthan में पांच कृषि विश्वविद्यालय हैं, जहाँ पे जोधपुर, जॉबनेर, कोटा, उदयपुर और अपना जॉबनेर है जो जयपुर को कवर करता है।
जी।
तो किसान भाई जो है इस कृषि विश्वविद्यालय या कृषि विज्ञान केंद्र पर भी भ्रमण कर सकते हैं, जिसमें कृषि मशीनीकरण जो आधुनिकता से उपयोग हो रहा है उसकी जानकारी ले सकते हैं।
हम्म। ले सकते हैं।
और सबसे इसका फ़ायदा कैसे ले सकते हैं कृषि में, custom hiring centre. Custom hiring centre लेने से क्या है, उनको इनकम भी होता है। अगर कस्टम हायरिंग सेंटर कोई किसान खोलता है, वो अगर 25 लाख लेता है तो उसको 40 परसेंट उसमें सब्सिडी उसको मिलता है, मतलब कि 40 परसेंट तक गवर्नमेंट जो है उसको अनुदान देता है, बाकी उसको उसको पेमेंट करना रहता है।
गवर्नमेंट की तरफ से। जी।
तो उससे वो अपनी तरफ से इनकम भी जनरेट करता है। नज़दीकी पूरे गांव जिसमें क्या 10 स्क्वायर किलोमीटर तक सेंट्रल सरकार का वो है, तो 10 स्क्वायर किलोमीटर तक वो पूरे क्षेत्र को कवर कर सकता है। तो उस क्षेत्र के जितने भी किसान भाई हैं उस वहाँ पे वो कृषि मशीनीकरण जो है उचित वाजिब दाम पे रेंटल बेसिस पे उसको उसको चला सकते हैं और अपनी आय भी जनरेट कर सकते हैं।
आय भी जनरेट कर सकते हैं।
और जो छोटे लघु सीमांत मध्यम किसान हैं वो भी कम रेट में ले सकते हैं, तो उनको बहुत ही ये इस तरीके से वो फ़ायदा ले सकते हैं कृषि मशीनीकरण का। Yes sir.
जी। जी डॉक्टर पीयूष, आपने बताया और हमारे किसान साथियों को भी हम बताना चाहेंगे, आज कार्यक्रम में हमारी चर्चा का विषय है Rajasthan में कृषि यंत्रीकरण और कस्टम हायरिंग सेंटर्स के बारे में। डॉक्टर पीयूष, अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे क्योंकि भारत देश में अभी भी बहुत सारे किसान ऐसे हैं जो पुराने तौर तरीके से खेती किसानी करते हैं।
बिल्कुल, जी जी।
अब बात आती है क्योंकि आपने कहा कि इस समय में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है आधुनिक कृषि यंत्रों की जो इस्तेमाल है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, तो इसके प्रशिक्षण के लिए सरकार की तरफ से क्या योजनाएं हैं, सरकार की तरफ से कौन-कौन सी योजनाएं चलाई जा रही हैं जिससे किसान भाई इसका प्रशिक्षण भी ले सकते हैं कृषि यंत्रों का?
बिल्कुल। बिल्कुल सर, इसमें मैं बहुत डिस्क्रिप्टिव तरीके से बताना चाहूँगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट में भारत सरकार के द्वारा चार सेंट्रल इंस्टीट्यूट हैं, जिसमें एक आपका केंद्रीय कृषि मशीनीकरण एवं प्रशिक्षण संस्थान आपका बुधनी है, एक आपका हिसार हरियाणा पे है, एक केंद्रीय कृषि मशीनी प्रशिक्षण संस्थान आपका अनंतपुर आंध्र प्रदेश में है, एक असम में है, सोनीपत बोलते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की चार सेंटर हैं।
जी। हम्म।
और राज्य सरकार के हर ज़िले पे एक कृषि मशीनीकरण का एक टेस्टिंग सेंटर होता है, सभी राज्यों पे ये स्थित है।
हम्म।
अगर आप जो है, जैसे मैंने सेंट्रल गवर्नमेंट के चार जगहों के नाम बताए, इसमें हर साल जो है जून जुलाई हर मंथ के हिसाब से ट्रेनिंग सेंटर्स, ट्रेनिंग के डेट्स अवेलेबल रहते हैं कि किस समय किस प्रकार के कृषि मशीनीकरण का वो ट्रेनिंग ले सकते हैं।
हम्म।
और राज्यवार राज्य के कृषि विभाग में भी अगर वो कृषि विश्वविद्यालयों में भी वो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट कृषि मशीनीकरण विभाग में अगर वो वेबसाइट में जाके वो उस डेट को पता कर सकते हैं। इसके तहत क्या होता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है या स्टेट गवर्नमेंट है, किसानों को आने जाने का टू एंड फ्रो, जो आने जाने का किराया, मतलब ट्रेन से जो मिनिमम जो कॉस्ट है, जो भी यात्रा करते हैं उनको देते हैं, मुफ्त सुविधाएं हैं, उनको वहाँ पे रहने का भी मुफ्त सुविधाएं हैं।
हम्म। जी, वो अपनी आने जाने की जो भी यात्रा करते हैं सरकार की तरफ से उसका जी। जी।
जैसे क्या हिसार में जो है कंबाइंड हार्वेस्टर, थ्रेशर, बेलर, कई प्रकार के आधुनिक कृषि मशीनरी का वहाँ टेस्टिंग किया जाता है और परीक्षण प्रशिक्षण भी दिया जाता है।
हम्म।
बुधनी सेंट्रल भारत भारत का है, जहाँ पे जितने भी चाहे वर्ल्ड में हो चाहे भारत में जो भी ट्रैक्टर बनता है, पहले वहाँ पे टेस्टिंग होता है, तभी उसके बाद ही वो टेस्टिंग जो है मार्केट पे अवेलेबल, मतलब टेस्टिंग होने के पश्चात ही वो किसानों तक पहुँचता है खरीदने हेतु।
जी।
तो सबसे पहले तो ये जो है उस ट्रेनिंग सेंटर्स पे जो किसान भाई जो है वहाँ पे जाके मुफ्त पे शिक्षा ले सकते हैं। वो पंजाब है, हरियाणा जैसे ये आधुनिक कृषि के लिए माने जाते हैं, आधुनिक कृषि मशीनरी का उपयोग करने के लिए जाने जाते हैं पंजाब जो है। तो वैसी बड़े बड़े जगहों पे, अच्छे संस्थानों पे जाके किसान भाई जो है कृषि मशीनीकरण के बारे में अच्छी से अच्छी जानकारी ले सकते हैं कि वर्तमान परिदृश्य में क्या क्या कृषि मशीनीकरण है।
जी।
वर्तमान में क्या है, हम छोटे से जैसे अपन बता दें कि निंदाई गुड़ाई हो या आपका ज़मीन की तैयारी करना है, ज़मीन की तैयारी करना पहले देसी हल से करते थे और फिर धीरे धीरे ट्रैक्टर से, कल्टीवेटर से करने लगे।
जी।
तो कल्टीवेटर में करने के पश्चात होता है क्या कि वो एक निश्चित गहराई तक ही वो जुताई करता है, बट उसके बावजूद भी क्या है, ऐसी ऐसी आधुनिक कृषि मशीनीकरण आ गए हैं जो खेत की अच्छे से तैयारी किया जा सकता है।
बिल्कुल। जी।
अगर हम खेत की अच्छे से तैयारी नहीं करते हैं तो बीज जो है अंदर तक जाता नहीं है, पानी अंदर तक जाता नहीं है, तो बीज आपका अच्छे से फैलता नहीं है, अच्छे से ग्रोथ नहीं करता, जर्मिनेट नहीं करता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो हमको ज़मीन की तैयारी अच्छी करनी चाहिए।
खेत की जो तैयारी वो बहुत अच्छे तरीके से और बेहतर तरीके से करनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि कृषि के कार्य में क्या है सर कि किसान भाइयों को क्या है, सही समय में, सही सही समय पे, सही मात्रा पे और सही क्वांटिटी पे, सही मात्रा पे, सही समय में और सही जगह पे, ये तीन चीज़, right time, right place, right amount, है ना, ये चीज, इस तीन चीज़ों का बहुत ही सघनता से उनको ध्यान रखने की जरूरत पड़ती है।
जी। हम्म। जी।
तो जैसे आधुनिकता समय में क्या सीड ड्रिल आ गए, सीड ड्रिल बहुत सारे आ गए, तो अभी भी क्या है किसान भाई जो है हस्त हाथ से ही छिड़काव करते हैं, कुछ सीड ड्रिल से भी करते हैं, बट उनका बहुत पुराने तरीके के सीड ड्रिल हो गया।
हम्म। हम्म।
अभी मैं जहाँ तक नॉर्मली देखता हूँ तो वर्तमान समय में कई प्रिसाइज तरीके से सीड ड्रिल प्लांटर्स आ चुके हैं जो कतार से कतार के साथ साथ पौधे से पौधे की दूरी को भी मेंटेन करता है।
जी।
तो इससे क्या होता है, उत्पादन बढ़ता है है ना।
बिल्कुल।
अगर हम कोई भी बीज को हम ऐसी ब्रॉडकास्टिंग करते हैं, ब्रॉडकास्टिंग मतलब हाथ से बुआई करते हैं, तो बीज जो है कहाँ पे गिरेगा, कहीं पे कम गिरेगा, कहीं पे ज़्यादा गिरेगा, तो बीज कहीं पे अच्छे से होगा भी नहीं, एक्यूरेंसी नहीं होता उसमें।
हम्म। एक्यूरेंसी बिल्कुल।
अगर हम कोई प्लांटर से सीड ड्रिल से करते हैं तो बीज लाइन टू लाइन होता है, पौधे से पौधे की दूरी होता है, और उनको अच्छी जगह मिल जाता है, इन्वायरमेंट मिल जाता है कि वो अच्छे से वो ग्रोथ कर सके।
ग्रोथ कर सके।
बिल्कुल।
जी डॉक्टर पीयूष, क्योंकि आप कृषि विश्वविद्यालय जोधपुर से हैं, तो हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि जोधपुर विश्वविद्यालय में कौन-कौन सी और आधुनिक कृषि यंत्रों के लिए इन्वेंशन किए जा रहे हैं या कुछ रिसर्च की जा रही है आपके विश्वविद्यालय की तरफ से, इस बारे में भी आप हमें थोड़ा सा बताइए।
वर्तमान समय में कृषि विश्वविद्यालय जोधपुर में अभी आ, मोरिंगा, जिसको सहजन भी बोला जाता है हिंदी पे, और कैर यहाँ की जो लोकल फ्रूट्स है, जो ट्री है वहाँ पे कैर सभी खाते हैं अपन कैर की, और मेथी पे अभी कृषि मशीनीकरण बनाया जा रहा है उस पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब कि कैर जो है, कैर एक क्या है, जंगली पेड़ होता है जो कहीं पर भी हो जाता है। तो कैर जो फ्रूट है उसको तोड़ने के लिए बड़ा बहुत समस्याओं को बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ता है किसानों को। तो उसके लिए हम एक कृषि मशीन बना रहे हैं जिससे अपन क्या किसानों को क्या है आसानी से कोई भी केर के फल को तोड़ सके।
जी। जी।
इसके साथ साथ अगर केर की मशीन अगर डेवलप हो गई तो अपन कोई भी फल की आसानी से तोड़ाई कर सकते हैं।
जी।
उसके अलावा जैसे मेथी है, नागौरी मेथी आप सुने होंगे जो बहुत ही यहाँ पे फ़ायदेमंद है और ये पूरे वर्ल्ड वाइड इसका एक्सपोर्ट किया जाता है नागौर से।
हम्म। जी।
इसकी सुगंध और इसका अपन फ्लेवर के रूप में इसका इस्तेमाल करते हैं अपन। तो नागौरी मेथी की पत्ती को तोड़ने के लिए हम उस पर मशीन पे काम कर रहे हैं अपन, जो कि बहुत जल्द वो कंप्लीट होने वाला है।
जी।
इसके साथ साथ अपन मोरिंगा जो सहजन जिसको बोला जाता है, सहजन की पत्तियों को तोड़ने के लिए अपन उस पर काम कर रहे हैं।
हम्म। जी। ये भी रिसर्च आपके विश्वविद्यालय की तरफ से चल रहा है।
उसके लिए मशीन बिल्कुल बिल्कुल ये जो है ministry of science and technology DST के थ्रू से क्या है, कृषि विश्वविद्यालय जोधपुर को अभी 2.28 करोड़ रुपीस जो है उतना हमको रिसर्च के लिए इतना रुपए प्राप्त हुए हैं, जिस पर अपन अभी अनुसंधान कार्य किए जा रहे हैं इस पर।
हम्म। जी। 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 जी डॉक्टर पीयूष, आपने बहुत सटीक और महत्वपूर्ण जानकारी हमारे किसान भाइयों को दी। किसान भाइयों, हम उम्मीद करते हैं कि आज आपको बहुत अच्छी और महत्वपूर्ण जानकारी मिली होगी Rajasthan में कृषि यंत्रीकरण और कस्टम हायरिंग सेंटर्स के बारे में। किसान साथियों, हम उम्मीद करते हैं कार्यक्रम में दी हुई जानकारी का आप भरपूर लाभ लेंगे। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप पत्रों के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं। किसान साथियों, हमारा पता है कृषि दर्शन, डीडी Rajasthan, दूरदर्शन केंद्र, झालाना डूंगरी, जयपुर। डॉक्टर पीयूष, आप हमारे कार्यक्रम कृषि दर्शन में पधारे और इतनी रोचक जानकारी आपने हमें और हमारे किसान भाइयों और दर्शकों को दी। कार्यक्रम कृषि दर्शन में पधारने के लिए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। धन्यवाद।